Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Soni and welcome to Soni makeover. तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि full back waxing कैसे की जाती है या फिर फुल Body polishing कैसे की जाती है Bridal की, इससे रिलेटेड हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले आपको बैक को अच्छे से क्लीन कर लेना है गीले स्पॉन्ज की हेल्प से। उसके बाद टॉवल ड्राई करना है। उसके बाद आपके पास जो भी पाउडर है उससे पूरे बैक में अच्छे से लगा लेना है। ज़्यादा ओवर भी पाउडर की एप्लीकेशन नहीं करनी है स्किन में, नहीं तो इससे Wax अच्छे से चिपकता नहीं है। तो अब हमने देखिए Wax को गर्म कर लिया है। Wax की कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसी ही होनी चाहिए, इससे ज़्यादा गर्म आपको नहीं करना है क्योंकि बैक का जो एरिया होता है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है। तो आपको ऐसे ही कंसिस्टेंसी रखनी है Wax की। और Wax के लिए हमने लिया है ये हनी का एलोवेरा Wax, जो कि सेंसिटिव स्किन के लिए बहुत बेस्ट है। इससे स्किन पील नहीं होती है और आप इसकी रीअप्लीकेशन कर सकते हैं, यानी कि अगर आप एक बार Wax लगा के स्ट्रिप खींच दिए उसके बाद भी अगर कुछ बाल रह जाते हैं तो आ, आप उस पर दोबारा Wax लगा के Waxing कर सकते हैं, जो कि रीका Wax में ऐसा नहीं करना होता, डबल एप्लीकेशन नहीं करनी होती है। तो देखिए कितने इजी तरीके से ये वन एप्लीकेशन में सारे हेयर को निकाल दे रहा है। अब बहुत से कमेंट आते हैं कि मैम हम जब Wax करते हैं तो बहुत ज़्यादा मैसी हो जाता है, बाल छूट जाते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपको कुछ बातों का ध्यान देना है। सबसे पहले आपको पूरे एरिया को क्लीन करना है कोल्ड वाटर से।
ये देखो यहाँ पे ग्रोथ जो है ऊपर की साइड हुई है, साइड से होते हुए।
उसके बाद आपको टॉवल ड्राई करनी है, बिल्कुल भी पानी या मॉइस्चर नहीं होना चाहिए स्किन में। उसके बाद पाउडर लगाना है और पाउडर भी लगाते हैं तो ज़्यादा मोटा एप्लीकेशन नहीं करना है पाउडर का। बस आपको जैसा मैंने देखिए वीडियो में मेरे दिखाई दे रहा है जितना पाउडर लगा मैंने उतना ही आपको भी लगाना है, क्योंकि ज़्यादा मोटी लेयर में पाउडर लगा देते हैं तो इससे Wax बराबर स्किन में नहीं चिपकती है। उसके बाद आपको हेयर की डायरेक्शन को देखना है और उसी डायरेक्शन में Wax की एप्लीकेशन करते हुए ले जाना है।
ये ये साइड के हेयर बीच में आए हुए हैं।
देखिए अब जैसे कि हमारी जो हेयर है वो साइड से होते हुए बीच में आई है, तो हमने साइड से होते हुए बीच में लाके हमने Wax की एप्लीकेशन किया है।
क्लिक करते रहो।
उसके बाद हमें Waxing स्ट्रिप को चिपकाना है। Wax स्ट्रिप को जब हम चिपकाते हैं तो ज़्यादा रब नहीं करना है, टैप टैप करके ही जो है चिपकाना है, नहीं तो अगर हम रब करते हैं तो Waxing स्ट्रिप अपनी जगह से हिल जाती है और जो हेयर होते हैं वो मुड़ जाते हैं। तो जब हम Waxing स्ट्रिप को खींचते हैं ना तो वो हेयर नहीं निकलते हैं मुड़ने की वजह से।
इस साइड में ऐसे।
तो आप, आप, आपको क्या करना है, रब नहीं करना है, टैप टैप करके ही जो है चिपकाना है। आपको इस बात का ध्यान देना है, ठीक है। और दूसरा जो बात है कि जब भी आप Wax की एप्लीकेशन करते हैं तो आपको Wax एप्लीकेशन करने के बाद जो स्ट्रिप चिपकाते हैं उस बीच का जो समय है आपको उस बात का ध्यान देना है कि इस बीच का समय ज़्यादा नहीं लेना है आपको। जैसे आपने Wax लगाया है तुरंत स्ट्रिप को चिपका के फटाक से पुल करना है, क्योंकि क्या होता है अगर आप Wax लगा के छोड़ दिए और उसके बाद स्ट्रिप ढूंढ रहे हैं कहाँ गई स्ट्रिप, फिर उसके बाद स्ट्रिप को फोल्ड कर रहे हैं, ज़्यादा Wax लग चुका है, तो ऐसे में क्या होता है ज़्यादा देर तक स्किन में Wax लगी होती है, क्योंकि Wax गर्म होती है, जिसकी वजह से हमारे स्किन में मॉइस्चर आ जाता है और वो Wax एकदम मेल्ट हो जाती है, स्किन को थोड़ा सा छोड़ देती है, पानी छोड़ देता है। तो क्या होता है आप स्ट्रिप को चिपकाते हैं तो कुछ हेयर निकलते कुछ नहीं निकलते, तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है। तो बस आपको इस बात का ध्यान देना है कि जैसे आपने Wax लगाया है तुरंत स्ट्रिप को चिपकाना भी है और पुल भी करना है, ठीक है। गर्मियों का मौसम है तो ऐसे ऐसे में आपको Wax जो है छोटे-छोटे पार्ट में लगा के फटाफट निकालना है। जैसा कि अभी हमने ये विंटर के सीज़न में Wax किया है तो हम थोड़े बड़े-बड़े पार्ट में लगा सकते हैं, क्योंकि क्या होता है गर, विंटर सीज़न में हमारी स्किन ऑलरेडी ड्राई होती है और ठंड के मौसम में Wax बहुत अच्छे से हो जाती है ड्राई स्किन पे और कुछ प्रॉब्लम भी नहीं आती है। तो आप बड़े-बड़े सेक्शन में कर सकते हैं, बस आपको गर्मियों के मौसम में थोड़ा सा ध्यान देना है। तो आप इन सब बातों का ध्यान दे के अगर Wax करेंगे तो आपकी Wax बिल्कुल भी मेल्ट या फिर मैसी नहीं होगी। अगर फिर भी आपको प्रॉब्लम होती है मैसी होने का तो आप लिपोसोल्युबल Wax यूज़ कर सकते हैं, रीका Wax भी यूज़ कर सकते हैं, वो मेल्ट नहीं होती स्किन में, वो चिपक जाती है। तो बहुत जो है बहुत ज़्यादा जकड़ के चिपकती है स्किन में, जिसकी वजह से आपकी स्किन पील भी हो सकती है। तो आपको थोड़ा सा ध्यान दे के Wax करना है। तो देखिए यहाँ पे जो है हमारी जो ग्रोथ है थोड़ी सी ऊपर नीचे साइड से गई हुई है, तो हम ग्रोथ के अकॉर्डिंग ही Waxing स्ट्रिप को चिपकाएंगे। और अगर आप भी ब्राइडल हैं या फिर आपके घर में किसी की शादी है और आपका बजट नहीं है तो आपको नॉर्मली क्या करना है, मार्केट से आपको हनी एलोवेरा Wax या फिर हनी का बहुत सा फ्लेवर आता है, आपको जो पसंद होगा आप उस फ्लेवर की Wax ले सकते हैं। ये अराउंड 150 या 200 में मिल जाती है और जिससे आपका फुल बॉडी Wax भी हो जाएगा और बच भी जाएगा। तो आपको Wax लेनी है, Waxing स्ट्रिप लेनी है, बस इससे ज़्यादा और कुछ नहीं लेना है, और एक स्क्रब भी ले लेना है। ये तीन चीज़ें आपको परचेस करनी है, इसमें आपकी फुल Body polishing हो जाएगी, Body polishing जैसा इवन लुक आएगा। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको Wax करना है। Waxing को आपको एक बाउल में ले लेना है और आप गैस पे इसे गर्म कर सकते हैं। याद रहे कि गर्म आपको उतना ही करना है जितना आपकी स्किन सह सके। उसके बाद आपको Wax कर लेना है। Waxing करने के बाद क्लीन करके उस पर स्क्रब कर देना है। आगे मैंने स्क्रब के सारे स्टेप्स दिखाए हुए हैं, आपको क्या यूज़ करना है, कैसे स्टेप्स डालने हैं ताकि आपको बहुत अच्छा ग्लो मिले। तो देखिए यहाँ पे भी हमने Wax करनी है बहुत अच्छे से, हैंड, हैंड एरिया पे भी कर लेनी है।
गाइस, जो भी मैंने स्टेप्स दिखाए हैं Waxing के, आप सारा जो प्रोसेस है वो आप उसी प्रोसेस को फॉलो करके आप फुल बॉडी पे कर सकते हैं। बस आपको फेस पे थोड़ा सा ध्यान दे के करना है और जहाँ भी दिखे कि आपके हेयर बहुत ज़्यादा छोटे हैं, लाइट हेयर हैं, तो वहाँ पे थोड़ा सा आपको Wax की एप्लीकेशन थिक लेयर में करनी है, यानी कि मोटी लेयर में करनी है। तो देखिए कितने ईज़िली ये हेयर सारे निकल जा रहे हैं, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आ रही है इस Wax को करने के लिए। अब हमारी Wax पूरी हो चुकी है, उसके बाद हम करेंगे स्क्रब की मसाज। तो पहले हम एक्सेस जो Wax लगी है स्किन में उसे निकाल देंगे, अच्छे से क्लीन कर देंगे। आपके पास स्पंज नहीं है तो आप गीली टॉवल की हेल्प से क्लीन कर सकते हैं। तो देखिए अब हमारा बैग जो है पूरा क्लीन हो चुका है, कितना ज़्यादा ग्लो और शाइन आ रही है। उसके बाद हम जब हम ये स्क्रब यूज़ कर लेंगे तब देखिएगा कि कितना अमेजिंग रिज़ल्ट आया था, पूरा गेम चेंजिंग रिज़ल्ट था। तो हमने देखिए जो स्क्रब लिया है वो वैदिक लाइन का पर्ल पिस्टी स्क्रब लिया है, जो कि बहुत बेस्ट है, इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा आता है। ये मैंने नायका से परचेज़ किया था, तो आप इसे नायका पे सर्च करके परचेज़ कर सकते हैं, वैदिक लाइन पर्ल पिस्टी स्क्रब, ठीक है। तो देखिए अब हम इसे अच्छे से लाइट हैंड से मसाज करेंगे। ये हमारे Body polishing में अहम भूमिका निभाता है, जो कि है स्क्रब। इससे क्या होता है, हमारी स्किन बहुत अच्छे से एक्सफोलिएट हो जाती है, डेड सेल्स निकल जाते हैं और स्किन में शाइन प्रोवाइड करता है और जो डलनेस होती है इसे ये ठीक कर देता है। तो देखिए जब भी आप Body polishing करते हैं, ऑलरेडी मैंने Body polishing की वीडियो अपलोड कर दी है, आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, आप वहाँ से इजीली चेकआउट कर सकते हैं।
ये ये सब क्यों ले रहे हो तुम?
तो देखिए जब भी हम Body polishing करते हैं तो हमारा जो प्रोसेस होता है वो बिल्कुल क्लीनअप की तरह होता है।
इसको बीच में रखो ना ऐसे। बैग पूरा बीच में रहेगा भैया वीडियो के।
जैसे हम क्लीनअप में सबसे पहले क्लींजर से स्किन को क्लीन करते हैं, उसके बाद मसाज करते हैं स्क्रब से, स्टीम लेते हैं, उसके बाद जेल मसाज देंगे, फिर मसाज क्रीम से मसाज देंगे, उसके बाद पैक लगाते हैं। तो यही सारा प्रोसेस जो हमारा Body polishing में भी होता है। तो देखिए सबसे पहले आपको Body polishing में, अब मैंने पहले डायरेक्टली जो है स्क्रब से मसाज किया। तो आप Body polishing जब करेंगे तो आपको कुछ सामान परचेज़ करने होगा, जैसे क्लींजर। क्लींजर भी नहीं भी अगर परचेज़ करेंगे तो आप स्क्रब ले लीजिए, मसाज क्रीम ले लीजिए और जेल ले लीजिए और फेस पैक ले लीजिए। ये चीज़ें परचेज़ करनी है आपको। तो उसके बाद क्या करनी है, स्क्रब से आपको ईज़िली मसाज करनी है लाइट हैंड से। उसके बाद आपको स्टीम लेना है। अगर आपके घर पे स्टीम नहीं है तो आप गुनगुना पानी कर लें, उसके बाद टॉवल को उसमें डिप कर ले और उस पानी को निचोड़ ले। उसके बाद आपको अपने बैग पर रख लेना है। ऐसे आपको चार से पाँच बार करना है और दो से चार सेकंड के लिए आपको बैग पर रखना है या दस सेकंड के लिए रख सकते हैं।
और उसके बाद आपको वापस से निचोड़ के रखना है। ऐसे ऐसे करके आप अपनी स्किन को अच्छे से स्टीम दे लेंगे। तो फिर उसके बाद आपको थोड़ा सा और मसाज करनी है। मसाज करने के बाद आप उस पर जेल का मसाज करें और जेल जब तक अब्जॉर्ब ना हो स्किन में तब तक मसाज देनी है। उसके बाद वाइप अप करना है। उसके बाद आपको मसाज क्रीम लेनी है। मसाज क्रीम लगा के आपको मसाज देनी है। रोज़ वाटर का इस्तेमाल करना है या फिर टोनर का इस्तेमाल करना है। अगर आपके पास ये चीज़ें नहीं हैं तो आप कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल करें मसाज क्रीम में। मसाज क्रीम लगा के अपने बैक पे मसाज करें। जब सूखने जैसा लगे तो आपको कोकोनट ऑयल मिक्स कर लेना है थोड़ा सा और उसके बाद मसाज देनी है। गाइस ट्रस्ट में बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। कोकोनट ऑयल से हमारी स्किन हाइड्रेट होती है, ग्लोइंग और शाइन दिखाई देता है और ज़्यादा हमारे बैक जो है या स्किन जो है केमिकल प्रोसेस से नहीं निकलती है। तो देखिए कितना अमेजिंग रिजल्ट आया है। स्किन का कलर एकदम चेंज हो चुका है। ट्रस्ट मी गाइस, मैंने कोई फ़िल्टर नहीं लगाया, आपको जो मेरा रियल वर्क है वही मैंने दिखाया है। तो इन सब प्रोसेस का आप कुछ सोचेंगे कि मैं इस इन सब प्रोसेस का कितना प्राइस चार्ज करती हूँ। तो देखिए मैं थ्री फिफ्टी चार्ज की थी मेरी क्लाइंट से, जो कि मेरी पुरानी क्लाइंट है ये, तो मैं अपने क्लाइंट से थ्री फिफ्टी ही चार्ज करती हूँ ये सब प्रोसेस का। तो देखिए अगर आपको ये वीडियो कैसी लगी है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और कोई क्वेरी होगी तो मुझसे ज़रूर पूछिएगा, तब मैं आपको सारे क्वेश्चन का जवाब ज़रूर दूंगी। तो देखिए हमारी स्किन कितनी शाइन, ग्लोइंग और फ्रेश दिखाई दे रही है। और गाइस अगर चैनल पर नए आए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं पार्लर से रिलेटेड वीडियो डेली अपलोड करती हूँ। तो देखिए पहले हमारी बैक ऐसी थी और जब हमने इन पे Wax और स्क्रब की मसाज दी तब हमारी बैक इस ऐसी दिखने लगी है। तो चलिए अब मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।